हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का IAS PSC solution में। तो देखिए, मैं लगातार वीडियो लेकर के आ रहा हूं जेपीएससी के लिए। तो अभी हम लोग प्रमुख जनजातियों को देख रहे हैं। टोटल 32 जनजातियों में से कई जनजातियों के बारे में हमने पढ़ रखा है। एक और वीडियो इसके ऊपर हमारा आएगा जिसमें कंप्लीट हम लोग कर लेंगे झारखंड की जनजातियों को। तो आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं चेरो, चीक, बड़ाई, सौरिया पहाड़िया और भी 2-3 जनजातियों के बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूं, वीडियो पर नए होंगे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने सभी जो जेपीएससी के स्टूडेंट हैं उनके साथ इसे शेयर जरूर कर देंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं सभी जनजातियों के बारे में, वैसे ही इन सब के बारे में भी थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे चेरो जनजाति से। चेरो जनजाति के बारे में हम लोग देखेंगे कि इनकी अवस्थिति, कहने का मतलब कि ये कहाँ पर निवास करते हैं झारखंड में, झारखंड में इनका निवास स्थल कहाँ है, इनकी कितनी जनसंख्या है और इनका जो समाज है वो किस टाइप का समाज है, इनका पेशा क्या है, यही सब हम लोग जानेंगे मुख्य रूप से। तो अगर हम लोग जनसंख्या की बात करें, चेरो जनजाति की जनसंख्या की बात करें तो इनकी जनसंख्या 2011 के जनगणना के अनुसार 95,575 लगभग, अगर कुछ बढ़ा भी होगा तो अब जो है इनकी जनसंख्या 1 लाख हो गई होगी। लेकिन हमें मानना नहीं है, ऑफिशियल डेटा के अनुसार चलना है। 2011 की जनगणना के अनुसार अगर पूछा जाएगा कि चेरो जनजाति की संख्या झारखंड में कितनी है तो 95,575, जिसमें अगर हम लोग बात करें तो ग्रामीण जनसंख्या 94,067 और 1508 जनसंख्या शहरों में निवास करती है। तो आप समझ सकते हैं कि एक बहुत बड़ा भाग जो है, मैक्सिमम, शायद ही कुछ लोग जो है वो शहर में रह रहे हैं, नहीं तो मैक्सिमम लोग जो है यहाँ पे ग्रामीण जीवन जी रहे हैं, गांव में रह रहे हैं। और वो भी इनका जो गांव होता है काफी पिछड़ा गांव होता है, ये जंगलों में, पहाड़ों, इन सब क्षेत्रों में रहते हैं। अगर हम लोग बात करें कि ये रहते कहाँ पे, इनका निवास स्थान जो है वो झारखंड में किस डिस्ट्रिक्ट में है, इनकी जनसंख्या सबसे ज्यादा कहाँ पर है, तो पलामू और लातेहार में इनकी जनसंख्या सबसे ज्यादा है। अब आपको बता दूं कि ये जो लातेहार डिस्ट्रिक्ट है, ये लातेहार डिस्ट्रिक्ट भी पलामू का ही भाग था। पलामू से कट करके ये लातेहार एक अलग जिला बना है, अलग डिस्ट्रिक्ट बना है। पलामू प्रमंडल के अंतर्गत ये लातेहार भी आता है और गढ़वा भी आता है। तो याद रखना है, मुख्य रूप से अगर कहें तो चेरो जो जनजाति है वो पलामू में ही निवास करने वाली जनजाति है। एक चीज और आपको याद रखना है कि जब हमने इतिहास पढ़ा था तो इतिहास में हमने पढ़ा है कि पहले जो है चेरो से पहले यहाँ पर राजपूत शासन का वंश था, रक्सेल वंश का यहाँ पे शासन था पलामू क्षेत्र में। अभी जो पलामू किला है वो इन्हीं से संबंधित है। जब यहाँ पर रक्सेल वंश शासन कर रहे थे। बाद में ये चेरो आते हैं और चेरो और रक्सेलो के बीच में युद्ध होता है और रक्सेलो को ये वहां से हटा देते हैं और फिर जो है वो पलामू पर कब्जा कर लेते हैं। तो ऐसे कहे तो चेरो का यहाँ पर आधिपत्य रहा है पलामू पर पहले से ही। तो पलामू को थोड़ा सा हम लोग मैप में देख लेते हैं। देखिए ये है पलामू, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूं। ये है पलामू डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, बिल्कुल उत्तर में, झारखंड के बिल्कुल उत्तर में आप देखेंगे तो ये पलामू है और ये है गढ़वा डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, ये गढ़वा डिस्ट्रिक्ट है, ये पलामू है और पलामू के जस्ट नीचे अगर आप आएंगे तो यहाँ पर है लातेहार। डिवीजन की बात करें तो ये देखिए ये है पलामू डिवीजन, ठीक है, ये जो आपको नजर आ रहा है ये पलामू डिवीजन है और इसी में ये चेरो जनजाति निवास करती है। चलिए अब देखते हैं कि प्रजातीय दृष्टि से ये किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं। चेरो जनजाति किस प्रजाति के अंतर्गत आती है? तो प्रोटो ऑस्ट्रेलायड, ठीक है। मैक्सिमम जनजाति हमने देखा कि प्रोटो ऑस्ट्रेलायड के अंतर्गत आ रही है और इनकी जो भाषा है मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा जनजातियों की जो भाषा है वो द्रविड़ परिवार से आने वाली भाषा है। तो इनको भी कई उप विभागों में बांटा गया है। चेरो जनजाति को भी कई उप विभागों में बांटा गया है, जैसे 12,000, ठीक है, या इनको 12,000 या भी कहा जाता है, 12,000 या 12,000, ऐसे याद रखना है, 12,000 से यह शब्द बना है 12,000 या, और 13,000, 13,000 या वीर बंधिया, ठीक है। तो इनको जो है वो तीन भागों में ऐसे जो है वो बांटा गया है, याद रखिएगा। इनकी भाषा जो है बोलचाल में इनकी भाषा है सदानी, ठीक है, इनकी भाषा सदानी है। और एक चीज याद रखना है कि यह झारखंड की अकेली ऐसी जनजाति है जो पहाड़ों और जंगलों में रहना पसंद नहीं करती है। चेरो जो जनजाति है, अगर आप लोग पलामू डिस्ट्रिक्ट से हैं, कोई अगर पलामू डिस्ट्रिक्ट से हैं तो कमेंट में मुझे बता सकते हैं कि कौन कौन है, उनको पता होगा चेरो जनजाति के बारे में, बहुत ही अच्छे से पता होगा। तो देखिए पलामू डिस्ट्रिक्ट को अगर आप लोग देखेंगे तो पलामू डिस्ट्रिक्ट में बहुत ही कम जो है आप लोगों को जंगल और पहाड़ देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ऐसे भी हम लोगों को याद रखना है कि ये जो जनजाति है अगर पलामू डिस्ट्रिक्ट में ये रह रहे हैं तो यहाँ पर तो जंगल पहाड़ है नहीं, तो इनकी रुचि रही है कि हम थोड़ा सा शहर की ओर जो है वो भागे, मतलब कि ये जंगलों में पहाड़ों में रहना ये जनजाति पसंद नहीं करती है। और इनका जो गांव होता है, चेरो का जो गांव होता है, इनके गांव को कहा जाता है डीह, ठीक है। बहुत सारे ऐसे झारखंड में आपने, अगर झारखंड से आप हैं तो झारखंड में बहुत सारे आपने ऐसे गांव के नाम सुने होंगे जिसके लास्ट में डीह लगा हुआ होता है, और खास करके पलामू, गढ़वा, लातेहार ये सब जो क्षेत्र है उसमें आपने डीह जरूर सुना होगा गांव ये सब में। जैसे अगर हम लोग बात करें तो बरवाडीह, ठीक है, आपने नाम सुना होगा बरवाडीह, है ना। और ये जो है मेरा जहां पर घर है, मेरा जहां घर है उसके 3-4 किलोमीटर के आसपास ये गांव है बरवाडीह, ठीक है, बरवाडीह। तो डीह जो है अपने गांव को, चेरो जो है अपने गांव को बोलते हैं डीह, ठीक है। अब मुख्य पेशा की बात की जाए कि इनकी पेशा क्या है, मतलब कि ये करते क्या है, तो इनका पेशा है कृषि, ये खेती करते हैं, ठीक है, ये खेती करते हैं, ठीक है, कृषि। अब हम लोग चलते हैं थोड़ा आगे, अब हम लोग चलते हैं चीक बड़ाइक ये जनजाति के ऊपर, ठीक है। चीक बड़ाइक की जनसंख्या झारखंड में अगर देखें तो इनकी कुल जनसंख्या 2011 के जनगणना के अनुसार 54,163 है। ग्रामीण जनसंख्या बात करें तो 47,530 है, जबकि शहरी जनसंख्या 6,633 है। तो यहाँ पे हम लोग ये देख सकते हैं कि चेरो के तुलना में ये शहर में ज्यादा है, है ना। चेरो के तुलना में शहरी जनसंख्या इनकी ज्यादा है और ग्रामीण भी है, लेकिन उनके तुलना में ये शहर में ज्यादा लोग रह रहे हैं। अब साक्षरता की बात करें कि इनके इस जनजाति में जो साक्षरता है, लिटरेसी रेट है, वो कितना है, तो 64.5% इनकी साक्षरता है, तो काफी अच्छा माना जाएगा। 64% अगर साक्षरता है तो बहुत ही अच्छी साक्षरता मानी जाएगी, क्योंकि हम देख रहे हैं कि गांवों में ये जनजाति ज्यादा निवास कर रही है और शहर में ये कम है, फिर भी अगर इतनी साक्षरता है तो ये कम नहीं माना जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि ये रहते कहां पर है, मतलब कि झारखंड में ये कौन कौन से जिले में निवास करते हैं। तो झारखंड में ये रांची में है, गुमला में है और सिमडेगा में। रांची, गुमला और सिमडेगा डिस्ट्रिक्ट में। थोड़ा सा मैप में हम लोग देख लेते हैं कि रांची, गुमला और सिमडेगा है कहां पर। यह है रांची, ठीक है, और यह है गुमला, ठीक है, ये गुमला है, और इसके नीचे आएंगे तो यह है सिमडेगा। तो यह जो क्षेत्र है, ठीक है, यह जो क्षेत्र है, इसी क्षेत्र में यह जनजाति ची बड़ाइक जो जनजाति है ये निवास करती है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं कि इनका पेशा क्या है, ठीक है, इनका पेशा क्या है, तो इनका मुख्य पेशा है कपड़ा बनाना, ठीक है, इनका मुख्य पेशा कपड़ा बनाना है, कपड़ा बुनते हैं, कपड़ा बनाते हैं ये जनजाति, ठीक है। और ऐसा कहा जाता है कि हाथों से बनाने वाले, मतलब कि हाथों से कपड़ा बनाने वाले ये पहले जनजाति, जनजाति तो छोड़ दीजिए, मानव में कहा जाता है कि हाथों से कपड़ा इन्होंने ही बनाना शुरू किया था, इसलिए कपड़ों का, हाथ से बने कपड़ों का जनक इनको कहा जाता है, चीक बड़ाइक को कहा जाता है। हाथ से बने कपड़ों का जनक इन्हीं को कहा जाता है, चीक बड़ाइक को ही कहा जाता है। ओके, अब बात करें कि इनके सर्वोच्च देवता कौन है, ठीक है। इनके सर्वोच्च देवता, जैसे सभी धर्म में जो सर्वोच्च देवता होते हैं, अब इनके बारे में पूछा जा रहा है कि इनके सर्वोच्च देवता कौन है, तो इनके सर्वोच्च देवता है सिंगबोंगा। जैसा कि हमने मुंडा जनजाति में देखा था कि मुंडा जनजाति के भी सर्वोच्च देवता या प्रमुख जो देवता है वो सिंगबोंगा है, तो इनमें भी चीक बड़ाई जो जनजाति है इनकी भी प्रमुख प्रमुख देवता जो है वो है सिंगबोंगा महाराज, ठीक है। सर्वोच्च देवी की अगर हम लोग बात करें तो देवी माई है ना, देवी माई सभी के गांव में होती हैं, है ना। तो देवी माई को ये सर्वोच्च देवी मानती हैं, जबकि सिंगबोंगा जो है इनके सर्वोच्च देवता है, ठीक है। अब जो है अगर धार्मिक त्योहार की बात करें कि ये कौन कौन से त्योहार मनाते हैं, इनका मुख्य त्योहार जो है वो कौन कौन सा है, तो सरहुल, कर्मा, देवठान, नावाखानी, होली, दीपावली, रामनवमी। देखिए ये अगर हम लोग देखें तो मतलब कि प्राचीन समय से ही ये चला आ रहा है, हिंदुओं में जो त्योहार चला आ रहा है, ठीक है, मतलब कि जो आर्य लोग हैं आर्यों में ये त्योहार चला आ रहा है, मतलब कि ये आर्यों से हिंदुओं से संबंधित जो त्योहार है उसको भी ये चीक बड़ाइक जनजाति मनाती है, ठीक है। तो ये सरहुल भी मनाते हैं जो कि जनजातियों का त्योहार है, कर्मा भी मनाते हैं, देवठान भी मनाते हैं, नवाखानी, ये सब जनजातियों का त्योहार है। जबकि होली अगर बात करें, दीपावली और रामनवमी, तो ये हिंदुओं का त्योहार है, हिंदू ही है ये, ठीक है, ऐसा नहीं है कि ये दूसरे हैं, हिंदू धर्म को ही ये मानते हैं। लेकिन ऐसा कहा जाता है कि ये सब जो त्योहार हुआ ये सब आर्यों के आगमन के बाद यहाँ पर भारत में हुआ, ठीक है। आर्य लेकर के आए सारा कर्मकांड, ये सब त्योहार लेकर के आए, और आर्यों से पहले ये यहाँ पर थे, ये जनजाति थी। लेकिन ये क्लियर नहीं है कि यही थी। ऐसा कहा जाता है कि ये भी एशिया क्षेत्र से और तिब्बत क्षेत्र से, कई क्षेत्रों से ये भी कई जनजातियां जो है वो झारखंड में और भारत में आई, ठीक है। तो कंफर्म नहीं है कि ये यहीं के मूल निवासी हैं। भाषा की अगर बात की जाए कि ये इनकी भाषा क्या है, तो इनकी भाषा है नागपुरी, ठीक है। इनकी चीक बड़ाइक जनजाति की भाषा नागपुरी है। और याद रखना है कि इनका जो परिवार है वो पितृसत्तात्मक है, पितृवंशीय परिवार होता है, ठीक है। अब जो है इनको भी दो वर्गों में बांटा गया है, ठीक है। चीक बड़ाइक को भी हमने दो वर्गों में बांट दिया है। जैसे हमारा समाज भी अगर देखें तो कई वर्गों में बटा हुआ है। जैसे प्राचीन समय से ही हमने अपने समाज को बांट दिया है और अभी तक बांटते चले आ रहे हैं ना। और अब तो ये पॉलिटिकल मुद्दा बन गया है, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र पहले ही हमने बांट दिया था, तो भारत तो बटेगा ही इन्हीं चीजों में। तो इनके भी दो वर्ग हैं, बड़ गोहड़ी, ठीक है, बड़ जात मतलब कि ऊंची जात, और छोट गोहड़ी मतलब कि छोटे जात। इन लोगों ने भी अपने समाज को बांट दिया और इतना गंदा बांट दिया जो जिससे जो है हम अब मिटाने का प्रयास कर रहे हैं जिस चीज को, इसको ये जो है वो बढ़ावा दे रहे हैं, है ना। हम मिटाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अब धीरे धीरे ये भी साक्षर हो रहे हैं, क्योंकि साक्षरता हम लोग देख रहे हैं कि इनकी साक्षरता कितनी है, तो धीरे धीरे ये भी समाप्त हो जाएगा। हमें जो है वो मानवता के रास्ते पर चलना है, न जात न पात न धर्म, ठीक है, लेकिन नेता ये खत्म होने नहीं देंगे, ठीक है। और एक चीज याद रखना है कि इस जनजाति में पुनर्विवाह भी होता है, ठीक है, पुनर्विवाह भी होता है, मतलब कि एक विवाह हुआ तो दूसरा विवाह भी आप कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है किसी विशेष परिस्थिति में ही आप दूसरी शादी कर सकते हैं। और दूसरी जो शादी है पुनर्विवाह जो होता है, ठीक है, देखिए याद रखिएगा, पुनर्विवाह जो होता है उसको क्या कहा जाता है, पुनर्विवाह। प्रश्न पूछा जाएगा कि चीक बड़ाइक जनजाति में जो पुनर्विवाह होता है उस पुनर्विवाह को किस नाम से जाना जाता है, तो इसको कहा जाता है संगाई, ठीक है। सगाई से भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। सगाई जो शब्द है ये विवाह शादी में ही इस्तेमाल होता है, तो संगाई बोलते हैं, ठीक है, संगाई बोलते हैं। अब चलते हैं आगे, अगली जनजाति की ओर चलते हैं। अगली जनजाति है सौरिया पहाड़िया, ठीक है, सौरिया पहाड़िया। अब पहले इनकी भी जनसंख्या देख लेते हैं कि इनकी जनसंख्या, कुल इनकी जनसंख्या कितनी है, एक मिनट, है ना, कुल इनकी जनसंख्या, हाँ, इनकी जनसंख्या कितनी है, तो इनकी जनसंख्या 46,222, इनकी कुल जनसंख्या 46,222 है 2011 के जनगणना के अनुसार। साक्षरता की बात करें तो साक्षरता लिटरेसी रेट इनमें थोड़ी कम है, ठीक है। चीक बड़ाई की तुलना में सौरिया पहाड़िया जो जनजाति है इनमें लिटरेसी रेट थोड़ी कम है, मात्र और मात्र 39.7% है। 39 अगर बात करें तो 40% जो है वो साक्षरता है लगभग। लेकिन हमें वैसे याद नहीं रखना है, एग्जैक्ट डाटा हम लोगों को याद रखना है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सौरिया पहाड़िया की साक्षरता दर जो है वो 39.7% है। अब प्रजातीय दृष्टि से अगर देखा जाए कि ये किस प्रजाति के अंतर्गत आने वाली जनजाति है, तो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट के अंतर्गत आने वाली जनजाति है ये। निवास स्थान की बात करें कि कहां कहां पर ये झारखंड में कहां कहां इनका निवास स्थान है, तो संथाल परगना, याद रखिएगा, संथाल परगना प्रमंडल, दुमका, जामताड़ा, साहेबगंज, पाकुड़, देवघर और गोड्डा। तो देख लीजिए संथाल परगना कहां पर है, यह है संथाल परगना डिवीजन। और संथाल परगना डिवीजन में हमने देखा कि देवघर में भी, दुमका में यहाँ पे है, गोड्डा में है, साहेबगंज है, पाकुड़ है, जामताड़ा है, देवघर है, है ना। मतलब कि इस भाग में, ठीक है, इस भाग में ये निवास कर रहे हैं। झारखंड का ये मैप है, ये डिवीजन का मैप है, ये डिस्ट्रिक्ट का मैप है, दो अलग अलग मैप है, ठीक है।
तो इस संथाल परगना डिवीजन में यह जनजाति निवास करती है, सौरिया पहाड़िया जनजाति निवास करती है। अब चलते हैं, अब देखिए इनका जो क्षेत्र है राजमहल क्षेत्र, इसी क्षेत्र को कहा जाता है। ये जो साहबगंज वाला जो क्षेत्र है इसी क्षेत्र को राजमहल का क्षेत्र कहा जाता है। तो इनका जो क्षेत्र है राजमहल क्षेत्र है, और इस क्षेत्र को ये क्या बोलते हैं, इस क्षेत्र को बोलते हैं दामिने कोह, ठीक है। इस क्षेत्र को ये दामिने कोह बोलते हैं। एक चीज और याद रखना है कि ये जो जनजाति है इसकी भाषा है मालतो, ठीक है। कमेंट में आप लोगों को बताना है, पहले भी हम लोग देख चुके हैं कि एक ऐसी जनजाति जिसकी भाषा है मालतो, ठीक है, कौन सी जनजाति है जिसकी मालतो भाषा है? दूसरी जनजाति के बारे में मैं पूछ रहा हूं, इनको छोड़ करके कमेंट में आप लोगों को यह चीज बताना है। इनके जो सर्वोच्च देवता हैं, इनके सर्वोच्च देवता को लहू गोसाई कहा जाता है, मतलब कि लहू गोसाई जो है इनके सर्वोच्च देवता हैं। अब जो है एक चीज और याद रखना है कि ये जो जनजाति है इन्होंने अंग्रेजों के शासन के पहले कभी भी अपनी स्वतंत्रता को गुलामों या मराठों के हाथों नहीं सौंपा था। कहने का तात्पर्य यह हुआ कि अंग्रेज के आने से पहले मुगलों ने भी, मराठों ने, देखिए ऐसा कहा जाता है कि मराठा जो साम्राज्य है, मराठों के माइंड में हमेशा ये रहता था कि पूरे भारत पर हमारा वर्चस्व हो और हमारा शासन हो। लेकिन मराठों के बाद जो है उसी समय जो है ये मुगल आए और मुगलों और मराठों के बीच में काफी संघर्ष हुआ। और इसके बाद भी जब मुगल कमजोर पड़ने लगे तो भी मराठा की नीति वही थी कि हम जो है वो पूरे देश पर राज करें, तब तक आ गए। और भी यूरोपियन में सबसे ज्यादा मजबूत जो शक्तिशाली उभर करके आए वो आए अंग्रेज, है ना। तो अंग्रेजों और मराठों के बीच में भी कई संघर्ष हुए, मुगलों से भी थोड़े बहुत, मुगलों से तो उतने नहीं लेकिन थोड़े बहुत, क्योंकि मुगल पहले ही टूट चुके थे, बिखर चुके थे, ठीक है। तो मराठों से इनका संघर्ष हुआ। मराठा जो है हर क्षेत्र पर अपना कब्जा करना चाहा, मुगल तो कर ही चुके थे हर क्षेत्र पर, लेकिन कभी भी ये जो जनजाति है सौरिया पहाड़िया जनजाति, इन्होंने ना तो मराठों की अधीनता स्वीकार की और ना ही मुगलों के सामने ये झुके, ठीक है। अंग्रेज जब आए तो अंग्रेजों के समय में, क्योंकि अंग्रेज के पास जो है अत्याधुनिक हथियार था, सेना बहुत थी, तो जाकर के अंग्रेजों के समय में थोड़ा बहुत इनको झुकना पड़ा, नहीं तो ये किसी के सामने झुके नहीं थे। और जितनी जनजातियां हैं ये पहले लड़ाई किए हैं, चाहे वो अंग्रेज हो, मराठा हो, मुगल हो, किसी के साथ भी पहले इन्होंने युद्ध किया है, पहले ही इन्होंने तलवार नहीं रखा है किसी के सामने, ठीक है।
अब हम लोग चलते हैं थोड़ा आगे। देखिए ये लोग जो है इनके और भी प्रमुख देवता हैं, जैसे बिलप गोसाई, चांद को ये बोलते हैं, ठीक है। जैसे चंदा मामा जो है, चंदा मामा को ये बिलप गोसाई जी कहते हैं। सूर्य भगवान जो है इनको बेरू गोसाई कहते हैं, भगवान सूर्य को ये बेरू गोसाई कहते हैं। जरमात्रे गोसाई ये जन्मदेव, और वो गोसाई राजमार्ग का देवता, राजमार्ग के जो देवता हैं उनको ये वो गोसाई कहते हैं। अब जो है एक चीज याद रखना है कि ये अपने आप को मलेर भी कहते हैं, ठीक है, अपने आप को, स्वयं को, ये चीज भी याद रखिएगा, स्वयं को ये मलेर कहते हैं, ठीक है, स्वयं को ये मलेर कहते हैं सौरिया पहाड़िया। अब एक चीज और याद रखना है कि गांव का जो प्रबंध है वो मांझी करता है, या प्रधान जो होता है वो मांझी। और इनकी जो भाषा है, इनकी भाषा भी द्रविड़ परिवार के अंतर्गत आती है, ठीक है, भाषा इनकी द्रविड़ परिवार के अंतर्गत ही आती है, ये चीज भी याद रखना है। और इनकी स्थानीय जो भाषा है, लोकल लैंग्वेज, जैसे हम लोगों का, अगर आप बिहारी तो चलिए इंडियन है, और अगर बिहार में रहे तो बिहार में ही अगर देखा जाए तो भोजपुरी भाषा है जो काफी प्रचलित हो गया है अब, है ना। लेकिन ये लोकल लैंग्वेज है, हमारी जो भाषा है वो हिंदी है, ठीक है, लेकिन लोकल में हम लोग भोजपुरी भी बोलते हैं। तो इनकी जो भाषा है, इनकी लोकल भाषा क्या है, तो कुरवा, ठीक है। इनका जो स्थानीय भाषा है, स्थानीय भाषा, ठीक है, इसको बोलते हैं कुरवा, ठीक है, स्थानीय भाषा को ये कुरवा बोलते हैं, याद रखना है। एक चीज और याद रखना है कि कुछ ये जो जनजाति है सौरिया पहाड़िया जनजाति, कुछ लोग जो है वो बांग्ला भी बोलते हैं, बांग्ला भाषा का भी वो प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब इनके जो प्रमुख अधिकारी हैं, इनके जो पंचायत है, इनका जो गांव है, उसमें जो प्रधान अधिकारी होते हैं उनको क्या क्या कहा जाता है, तो सीएनआर। सीएनआर जो होता है वो गांव का मुखिया होता है, ग्राम का मुखिया होता है। भंडारी, गोड़ैत या संदेशवाहक, संदेश पहुंचाने का कार्य चाहे ग्रामवासियों के बीच में हो या ग्रामवासियों का संदेश जो है वो राजा तक, प्रधान तक पहुंचाने का काम जो है वो कौन करेगा, भंडारी करता है। गिरी और कोतवार, ये सब जो है प्रशासन के प्रमुख अधिकारी होते हैं। अब इनका जो युवा गृह है, युवा गृह हमने देख लिया है कि युवा गृह किसको बोला जाता है। युवा गृह उसको बोलते हैं जिसमें जो युवक युवतियां हैं वो शिक्षण प्रशिक्षण ग्रहण करते हैं। तो इनके युवा गृह को, मतलब एक तरह से कहे तो इनके स्कूल को, कॉलेज को जहां पे शिक्षा दीक्षा दी जाती है उसको कहा जाता है कोड़वाह, ठीक है, कोड़वाह कहा जाता है इनके युवा गृह को। और ग्राम पंचायत जो है, ग्राम पंचायत का मेन जो होता है वो होता है मांझी। ये चीज भी आप लोगों को याद रखना है। इनके गांव का प्रबंध जो है वो मांझी के द्वारा ही किया जाता है। अच्छा, दो जगह पे हो गया है मांझी मांझी, चलिए कोई बात नहीं। और एक चीज याद रखना है कि इनके प्रमुख त्योहार जो है वो फसलों के कटने पर, मतलब कि फसलों पर आधारित है। हमने देखा कि मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा जो जनजातियां हैं उनका जो त्योहार है वो फसलों पर ही आधारित है। तो इनका भी जो त्योहार है वो फसलों पर ही आधारित है और ये लोग उसको बोलते हैं आड़िया, ठीक है। फसलों का जो त्योहार होता है उसको ये आड़िया बोलते हैं, मतलब कि फसलों पर आधारित जो त्योहार होता है उसको ये आड़िया बोलते हैं, याद रखना है, ठीक है। फसल कटने पर जैसे भादो, कार्तिक, ओसरा, आड़िया, मतलब कि अलग अलग जो है ये त्योहार मनाते हैं। जैसे भादो में अगर कोई फसल कट रही है तो उस समय गांगी आड़िया नामक त्योहार ये मनाते हैं, ठीक है, नए फसल कटने पर। और ये जो है स्थानांतरित कृषि करते हैं, न्यू स्लाइड लेना पड़ेगा। ये जो है वो स्थानांतरित कृषि करते हैं। कृषि की बात की जाए तो ये स्थानांतरित कृषि करते हैं, ठीक है, स्थानांतरित कृषि। हम लोग स्थानांतरित कृषि पहले ही देख चुके हैं कि किसको बोला जाता है। स्थानांतरित कृषि जो है झूम कृषि, मैं पहले ही बता चुका हूं कि झूम कृषि या स्थानांतरित कृषि क्या होता है, ठीक है। और देखिए सौरिया पहाड़िया में अगर पिता की मृत्यु हो जाती है तो उस जायदाद का जो हकदार होता है वो उसका उत्तराधिकारी जो होता है वो बड़ा पुत्र होता है, याद रखिएगा, मतलब कि उत्तराधिकारी, ठीक है, उत्तराधिकारी जो होता है वो कौन होता है, बड़ा पुत्र होता है इनमें, ठीक है, बड़ा पुत्र होता है। और इनमें गोत्र नहीं है, गोत्र की अवधारणा नहीं है इस जनजाति में, गोत्र की अवधारणा, ठीक है, गोत्र की अवधारणा नहीं है। ये भी याद रखना है कि ये जो जनजाति है इसमें गोत्र की कोई भी अवधारणा नहीं है। अब चलते हैं अगले जनजाति की ओर। अगली जो जनजाति है वो है कोरा जनजाति, ठीक है, कोरा जनजाति। जनसंख्या की बात करें तो ज्यादा जनसंख्या है नहीं, 32,786 जनसंख्या है कुल जनसंख्या इनकी, ठीक है। साक्षरता दर अगर देखा जाए तो 2011 के जनगणना के अनुसार, ये जो भी डेटा है वो 2011 की जनगणना के अनुसार ही है, तो 55.5% इनकी लिटरेसी रेट है। प्रजातीय दृष्टि से देखा जाए तो ये प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के अंतर्गत ही आते हैं। निवास स्थल की बात की जाए तो हजारीबाग, धनबाद, बोकारो, सिंहभूम और संथाल परगना इस क्षेत्र में ये रहते हैं। अब ये सब तो देख ही रहे हैं हम लोग, है ना। प्रमुख जो उपजातियां हैं, मतलब कि कोरा जनजाति से ही कट करके जो अलग हुए हैं जनजाति, इनकी जो उपजाति है वो है कौन कौन सी है? ढालो है, मोलो है, सिखरिया है और बदमिया है। तो ये सब जो जनजाति है वो प्रमुख उपजाति है, उपजातियां हैं कोरा जनजाति की, याद रखना है। अब इनका जो गोत्र है वो कहलाता है गुष्टी, ठीक है, इनके गोत्र को गुष्टी कहा जाता है। और गांव का जो प्रधान होता है वो महतो कहलाता है, ठीक है, महतो गांव का प्रधान होता है। और पुजारी जो है गांव का पुजारी उसको बैगा कहा जाता है, ठीक है। और ये लोग अपना जो इनका घर होता है, इनका जो घर होता है, अपने घर को ये क्या कहते हैं, तो अपने घर को ये ओड़ा बोलते हैं, ठीक है, अपने घर को ये क्या बोलते हैं, ओड़ा बोलते हैं। ये चीज भी आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। अब चलते हैं आगे, ये मैप देख लीजिएगा आप लोग। अगला है परहिया, ठीक है, परहिया जनजाति। परहिया जनजाति की बात की जाए तो इनकी कुल जनसंख्या है 25,585, 25,585 कुल जनसंख्या है झारखंड में। साक्षरता देखी जाए तो 33.1% ज्यादा ये पढ़े लिखे लोग नहीं है, ठीक है। निवास स्थल की अगर बात करें तो वही पलामू, लातेहार, गढ़वा, रांची, हजारीबाग, चतरा, संथाल परगना, यह क्षेत्र जो है इनका मुख्य निवास स्थल है। इस क्षेत्र में ये ज्यादा रहते हैं। मैप को हम लोग देख चुके हैं कई बार। प्रजातीय दृष्टि से अगर बात की जाए तो ये प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट के अंतर्गत आने वाली प्रजाति है, ठीक है, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट के अंतर्गत आने वाली प्रजाति है। और प्रथा व्याप्त है एक, इनमें जो प्रथा है उसको बोला जाता है साक्षी प्रथा, ठीक है। इनमें एक प्रथा का प्रचलन है जिसको साक्षी प्रथा कहा जाता है। पंचायत जो है वो भयारी या जाति गोड़ कहा जाता है। इनकी जो पंचायत है ये अपने पंचायत को भयारी बोलते हैं या जाति गोड़ बोलते हैं, ठीक है। इनके जो गांव के मुखिया, पंचायत को जो प्रमुख होते हैं, मुखिया होते हैं, उनको महतो या प्रधान कहा जाता है, ठीक है। महतो या प्रधान सब में जो है वो समानताएं हैं, सब में समानताएं हैं, थोड़ा बहुत ही इधर उधर है जो आपको याद करना है। मुख्य पेशा इनकी क्या है, बांस की टोकरी बनाते हैं, ठीक है, और ढोल बजाना, ठीक है। जैसे शादी विवाह हो गया या किसी शुभ अवसर पर ढोलकी की जरूरत होती है, ढोल बजाने वाले की जरूरत होती है, तो इनका पेशा ही है ढोल बजाना। और बांस की ये टोकरियां बनाते हैं, तो टोकरी बनाना और ढोल बजाना इनका मुख्य पेशा है, ठीक है। अब जो है परहिया जो जनजाति है इसमें मां के वंश को प्राथमिकता दी जाती है। मतलब कि अभी तक हमने जो जनजाति देखा उसमें हमने देखा कि पितृसत्तात्मक है, लेकिन ये जो जनजाति है इसमें जो परिवार होता है वो मातृसत्तात्मक होता है, ठीक है, मातृसत्तात्मक, ठीक है, मातृसत्तात्मक होता है। और याद रखना है कि इनके यहाँ जो परिवार की गिनती होती है वो होती है कुराला से। कुराला का मतलब क्या होता है, दूसरा कलर लेता हूं, कुराला, कुराला। परिवार की गिनती कुराला से होती है। अब ये शब्द का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है चूल्हा, ठीक है, इसका मतलब होता है चूल्हा। मतलब कि गांव में कितने चूल्हे हैं उससे पता चलता है कि कितने परिवार हैं। अगर चार भाई हैं, झगड़ा हो गया, अलग अलग हो गए, खाना अलग अलग बनाने लगे, तो ये चार परिवार हो गया, ठीक है, चार परिवार। तो चूल्हे से ही, और होता भी ऐसा ही है, है ना, जो खाना अलग बनाने लगा उसको एक अलग परिवार हम लोग बोल देते हैं। तो चूल्हे से, ये इनका सही था, चूल्हे से ही पता चलता था कि कितने परिवार हैं, ठीक है। परिवार की गिनती चूल्हे से होती थी, जिसको ये बोलते हैं कुराला, याद रखिएगा, ये बोलते हैं इसको कुराला, ओके। और हाँ, पंचायत तो बता ही दिया, पंचायत को या भयारी या जाति गोढ़ बोलते हैं ये अपने पंचायत को, ठीक है। अब चलते हैं अगले जनजाति की ओर। अगली जो जनजाति है, मैप देख लीजिएगा, अगली जो जनजाति है वह है हाँ किसान जनजाति, ठीक है, किसान जनजाति। ये वाला किसान नहीं समझिएगा, जनजाति का ही नाम है किसान जनजाति, ठीक है। अगर कुल जनसंख्या की बात की जाए तो इनकी जनसंख्या है 37,265। कुल जनसंख्या इनकी 37,265 है, जिसमें ग्रामीण जनसंख्या की बात करें तो 35,764 है और शहरी जनसंख्या की बात करें तो 1,501 मात्र इसकी जनसंख्या है। साक्षरता की बात की जाए तो 49.5%, ठीक है, 49.5% कुल लिटरेसी रेट है, साक्षरता दर है इनकी। निवास स्थल की बात करें, ठीक है, निवास स्थल मतलब कहां पे ये जनजाति मुख्य रूप से रहती है झारखंड में, तो लातेहार, पलामू, गढ़वा, रांची, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, इन्हीं डिस्ट्रिक्ट में ये निवास करते हैं। इनको भी हमने दो भागों में डिवाइड कर दिया है, तेलिया और सिंदूरिया में, ठीक है। अब एक डाल्टन महोदय हैं, ठीक है, डाल्टन महोदय कहते हैं कि ये जो किसान जनजाति है, यह किसान जनजाति पांडवों का वंश है। हमने पढ़ा है इतिहास में, हमने देखा है महाभारत में, हमने देखा है कौरव पांडवों को, तो इनका मानना है कि ये पांडवों के ही वंशज है, किसान जनजाति जो है ये पांडव का ही भाग है, ठीक है। और ये अपने आप को नगेसिया बोलते हैं, स्वयं को ये नगेसिया बोलते हैं, याद रखिएगा, स्वयं को ये नगेसिया, ठीक है, ऐसे लिखा नहीं, नगेसिया, ठीक है, अपने आप को ये नगेसिया कहते हैं, ठीक है।
अब इनके जो सर्वोच्च देवता हैं, इनके सर्वोच्च देवता को सिंगबोंगा कहा जाता है। जैसा कि और जनजातियों में इनके जो सर्वोच्च देवता हैं वो सिंगबोंगा है, तो किसान जनजाति के भी जो सर्वोच्च देवता हैं, मुख्य देवता हैं, वो है सिंगबोंगा महाराज। और इनका जो प्रमुख त्योहार है वो है सरहुल, फागुन, सोहराई, कर्मा, नवाखानी, जितिया, दीपावली, ये इनके प्रमुख त्योहार हैं। और इनका जो पेशा है वो है खेतीबाड़ी, मतलब कि ये कृषि करते हैं, है ना, ये कृषि करते हैं और लकड़ी काटते हैं, जंगलों से लकड़ी काटते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, यही सब जो है इनका मुख्य पेशा है। भाषा की बात करें तो मुंडारी इनकी भाषा है, ठीक है। तो ये है किसान जनजाति। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छा लगा होगा और एक वीडियो में हम लोग पूरी जनजाति को अब खत्म कर देंगे। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। प्लीज आप लोगों से बस एक रिक्वेस्ट है कि इसे शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि जेपीएससी के स्टूडेंट चैनल पे थोड़े कम हैं, तो जितने जेपीएससी के स्टूडेंट हैं जो सीरियसली तैयारी कर रहे हैं उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पे पूरा कोर्स एंड कराने वाला हूं। और वीडियो आप लोगों को कैसा लग रहा है अपना फीडबैक भी जरूर दीजिए, कोई कमी है तो भी जरूर बताइए, उसको जरूर पूरा किया जाएगा। मिलते हैं फिर अगले क्लास में। Thank you so much.